नमस्कार स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं पोर्तुगीज़ के बारे में। जानेंगे कि कैसे सबसे पहले पोर्तुगीज़ इंडिया आए और कैसे उन्होंने एक नए सी रूट की डिस्कवरी की। ये एक ऐसा सफ़र है जहां आप देखेंगे कि कैसे ट्रैवलर्स जो हैं वो ट्रेडर्स में बदल जाते हैं और व्यापारी से फिर राजा और राजा से रंक बनने का ये एक सफ़र है जो आज हम जानेंगे, क्योंकि इन लोगों ने अंत में पायरेसी शुरू कर दी थी, ये लोग डाकू बन गए थे और बहुत ही ज़्यादा अजीब-व-गरीब का तरीके से ये लोग अपना पर्सनल लेवल पर प्राइवेट ट्रेड शुरू कर देते हैं और धीरे-धीरे पोर्तुगीज़ का डिक्लाइन होने लगता है। तो आज हम जानेंगे इनके राइज एंड फॉल के बारे में। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको पता होना चाहिए कि हम लोग क्या कवर कर रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो हमारा है चैप्टर नंबर टू, और जैसा कि आप जानते हैं Spectrum Bipin Chandra मिक्स करके हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन हम Spectrum को एज अ बेस चल रहे हैं लेके, और साथ साथ जो आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का Bipin Chandra का पार्ट है वो कवर हो जाएगा, क्योंकि बेसिकली Bipin Chandra आपके कंपनी रूल से और आफ्टर द रिवोल्ट ऑफ 1857 जो शुरू हुआ है वहाँ से चीज़ों को स्टार्ट करता है, जबकि Spectrum पहले जो पूरा बैकग्राउंड है अर्ली मॉडर्न इंडिया का वो डिस्कस करता है। तो अर्ली मॉडर्न इंडिया का ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसमें हम ये जानेंगे कि वो कौन से फैक्टर्स थे जिसकी वजह से यूरोपियंस भारत आए। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि यूरोपियन फ्यूडल क्राइसिस क्या था। ये एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिससे आपको यूरोप का बैकग्राउंड समझ में आएगा कि यूरोप में कैसी स्थिति थी, फिर यहाँ रिनाइसेंस कैसे आया, क्यों आया, कब आया, और यहाँ पे कैसे ज्योग्राफिकल एक्सप्लोरेशंस की शुरुआत हुई और फिर इन लोगों ने कॉलोनीज बनाना शुरू किया। तो ये सारा हमारा जो है कंटेंट है और एक एक करके हम समझेंगे कि कैसे अलग-अलग यूरोपियन पावर्स जो हैं भारत आ रही हैं, जिसमें सबसे पहले जो है पोर्तुगल थे जो कि भारत आए और उसके बाद डच, इंग्लिश, डेन्स और फ्रेंच आए। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ है समझने के लिए वो ये है कि ये यूरोपियन पावर्स आपस में क्यों स्ट्रगल कर रहे हैं। हर एक यूरोपियन कंट्री, चाहे वो डच हो, इंग्लिश हो, फ्रेंच हो, ये सभी लोग जो है अपनी सुप्रीमेसी की लड़ाई लड़ रहे थे। हर कोई चाहता था कि वो अपनी मोनोपोली को स्थापित कर सके, इसलिए पहले ये सभी यूरोपियन नेशंस आपस में लड़ाई करेंगे और फिर उनमें से ब्रिटिशर्स जीत जाएंगे और फिर ब्रिटिश पावर का इंडिया में राइज होगा। तो ब्रिटिशर्स के बारे में पढ़ने से पहले जो इनके दूसरे कॉम्पिटिटर्स हैं उन्हें हमें जानना होगा और उनके साथ जो एंग्लो राइवलरीज हुई, जैसे Anglo Dutch rivalry, Anglo French rivalry, वो हमें समझनी है।
तो आइए शुरू करते हैं इस मैप से। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ यूरोप से एक नया रास्ता है जो ढूंढा जा रहा है और लंबा चौड़ा रास्ता है जो कि यहाँ पर साउथ अफ्रीका के टिप पर केप ऑफ गुड होप यहाँ तक पहुँचने के बाद भारत तक आएगा। लेकिन अब एक सवाल उठता है कि इतने लंबे चौड़े रास्ते की ज़रूरत आखिर क्यों है, क्यों ये इतना नया रास्ता ढूंढ रहे हैं? तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो इंडिया तक आने का एक बहुत ही शॉर्टकट वाला रास्ता है वो है रेड सी का रास्ता। ये जो है ये रेड सी का रास्ता है जो कि बहुत ही अच्छा शॉर्टकट हो सकता है। इसके अलावा अगर कोई चाहे तो यहाँ बगदाद से होते हुए इधर से भी लैंड रूट्स का यूज़ करके इंडिया आ सकता था। तो भारत तक आने के पहले से ही बहुत रास्ते थे, लेकिन अब तक क्या हुआ था कि जो मुस्लिम इंटरमीडियरीज हैं या जो अरब रूलर्स हैं उनका पूरा कब्जा इस पूरे एरिया पर हो चुका है। और बाइजेंटाइन एम्पायर के फॉल के बाद जो कॉन्स्टेंटिनोपल का इलाका था, कॉन्स्टेंटिनोपल जिसे आज हम इस्तांबुल के नाम से जानते हैं, वो पहले बाइजेंटाइन एम्पायर की कैपिटल हुआ करती थी। और वो एम्पायर जब डिक्लाइन हुआ तो ऑटोमन एम्पायर का राइज शुरू हुआ और ऑटोमन एम्पायर जो है एक बहुत बड़े हिस्से पर राइज करके काफ़ी बड़े इलाके को जीत लेता है और अपने कंट्रोल में कर लेता है। और इसके बाद हम देखते हैं कि जो पर्शिया के सुल्तान हैं, इजिप्ट के सुल्तान हैं, वो सभी पूरे अरब वर्ल्ड में डोमिनेटिंग है। सारे लैंड रूट्स और सारे सी रूट्स जो भी भारत तक आते थे उन पर अब मुस्लिम इंटरमीडियरीज का कंट्रोल है, इस्लामिक रूलर्स का कंट्रोल है। तो ये लड़ाई इस्लाम और क्रिश्चियनिटी के बीच की भी लड़ाई है। ये दोनों ही अपने अपने धर्म का प्रचार प्रसार करना चाहते थे और व्यापार भी करना चाहते थे, और इसीलिए यूरोपियंस कहीं ना कहीं लड़ रहे हैं अरब मुस्लिम इंटरमीडियरीज के साथ, अरब मुस्लिम मर्चेंट्स के साथ या अरब रूलर्स के साथ। तो यहाँ पर ये जो अरबी रूलर्स हैं ये इंडिया पर कब्जा किए हुए हैं और कहीं ना कहीं आप ये जानते ही होंगे कि इंडिया पर पहले से ही इस्लामिक इन्वेशन हो गया था। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जिसका आपको पता होना चाहिए और वो पहली चीज़ है सेवन सेंचुरी एडी, जब हम देखते हैं कि रोमन एम्पायर डिक्लाइन हो चुका है और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इस्लाम राइज हो रहा है। इस्लाम का राइज हुआ, मुस्लिम रूलर्स का राइज हुआ, वो भारत तक पहुँच चुके हैं और भारत के अलावा उन्होंने और भी कई सारे पार्ट्स एशिया के कैप्चर कर लिए हैं। ऐसे में जितने भी डायरेक्ट लैंड रूट्स या सी रूट भारत तक आ सकते हैं वहाँ पर कब्जा है पहले से ही मुस्लिम्स का और अब एक नए रास्ते की ज़रूरत है जो यूरोपियंस को चाहिए। यहाँ पर यूरोप में इटली के जो ट्रैवलर्स हैं वो भी इन्हें कोई एक्सेस नहीं दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पे भी ऑटोमन्स का काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंस है और तुर्की रूलर्स इसके लिए बिल्कुल भी परमिशन नहीं दे रहे हैं। तो नए रास्ते ढूँढने के लिए इन्होंने जो है सबसे पहले तक घूम करके ये यहाँ पे आए हैं।
साउथ अफ्रीका के टिप पर, और इसके आगे से भी इनको कई दिनों तक कोई रास्ता समझ में नहीं आ रहा था। बहुत बाद में अब्दुल माजिद नाम के एक गुजराती पायलट ने वास्को डिगामा की हेल्प की और फिर वो उनकी हेल्प से इंडिया आए। इससे पहले वो इस जगह को केप ऑफ गुड होप इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि इनका ये मानना है कि शायद होपफुल रहेंगे हम कि आज नहीं तो कल भारत तक जाने का रास्ता हमें मिल ही जाएगा, तो इसीलिए ये इस जगह को इस तरह से बुलाते हैं। इसके अलावा हम जानेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी हुई थी, ट्रीटी ऑफ टॉर्डेसिलास, जिसके द्वारा स्पेन ने और पुर्तगाल ने अपने आप को दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। वो कह रहे हैं कि जो भी नॉन क्रिश्चियन वर्ल्ड है वो अटलांटिक ओशन में जो केप ऑफ वर्दे आइलैंड है उनके थोड़ा सा दूर वेस्ट में जाते हुए उन्होंने एक लाइन खींची इमेजिनरी अटलांटिक ओशन में और कहा कि भाई ईस्टर्न साइड जो है वो पुर्तगालियों का है और पोर्तुगीज़ उधर जाएंगे और इंडिया तक वो पूरा व्यापार कर सकते हैं, सारा कैप्चर कर सकते हैं, और वेस्टर्न साइड में जो है वो स्पेन के रूलर्स जाएंगे और वहाँ पर स्पेन जो है अपना कब्जा करेगा, अपना डोमिनेंस और अपनी क्रिश्चियन मिशनरी एक्टिविटीज़ करेगा। तो इसीलिए पोर्तुगीज़ के पास इंडिया तक आने का एक बहुत बड़ा ऑप्शन और रीज़न खुल जाता है। तो आइए शुरू करते हैं इस बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ को, जिसमें आज हम लोग अपने नेक्स्ट चैप्टर पर हैं। तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा बैकग्राउंड समझेंगे। सेवन सेंचुरी के बाद जब रोमन एम्पायर डिक्लाइन हो जाता है तो यूरोपियन में, यूरोपियन सिस्टम में एक नया सिस्टम आ रहा है जिसे हम कहते हैं फ्यूडलिज्म, सामंतवादी व्यवस्था। सामंतवादी व्यवस्था का ये मतलब है जब राजा अपने अंतर्गत कई सारे सामंतों को रखते थे लोकल लेवल पर administration, law and order and tax collection को मेंटेन करने के लिए। अब ये जो सामंत होते थे ये किसानों से कर वसूल करते थे और किसानों के ऊपर बहुत ज़्यादा ऑपरेशन एंड सप्रेशन रहता था। किसानों की हालत बहुत ख़राब थी और किसानों का कोई विकास भी नहीं हो रहा था। कहीं ना कहीं किसानों ने इसके खिलाफ रिवोल्ट भी करना शुरू कर दिया। इस चक्कर में, इस फ्यूडलिज्म के अंतर्गत एक क्राइसिस हो रहा है जहां पर जो लोअर लेवल पर कॉमन लोग हैं उनका काफ़ी शोषण हो रहा है और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन घटता चला जा रहा है क्योंकि यहाँ पर फेमाइन सी सिचुएशन हो गई है और कहीं भी सामंत जो हैं इसे संभाल नहीं पा रहे हैं। तो मिडिवल टाइम्स में सामंतवादी व्यवस्था है। मिडिवल टाइम्स यानी कि मिडिवल यूरोप, ठीक है, मिडिवल, मिडिवल यूरोपियन हिस्ट्री की बात कर रहे हैं हम। और एंशिएंट टाइम में ये लोग काफ़ी अच्छे थे, जब यहाँ पे ग्रीक एंड रोमन सिविलाइजेशन हुआ करता था तो ये बहुत गोल्डन टाइम था इनके लिए।
और बहुत अच्छा इनका विकास था। लेकिन रोमन एम्पायर के डिक्लाइन के बाद यहाँ पर क्या हो रहा है, एक फ्यूडल सिस्टम शुरू हो रहा है फोर्टीन सेंचुरी में। इस फ्यूडल सिस्टम के अलावा यहाँ पर डार्क एज भी है, जिसके अंतर्गत जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है उसको कहीं ना कहीं रोकने की कोशिश की जा रही है चर्च के द्वारा। और चर्च जो है एक थियोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम चला रहे हैं। थियोक्रेसी जिसका मतलब होता है कि जब रिलीजियस लीडर्स पॉलिटिकल लीडर्स भी बन जाते हैं और पॉलिटिकली भी वो डोमिनेटिंग रहते हैं, तो पॉलिटिकल डोमिनेंस है रिलीजियस लीडर्स के द्वारा। जो लोग धर्म के लिए काम करना चाहिए जिन्हें, वो राजा को कंट्रोल कर रहे हैं, वो आम नागरिकों को कंट्रोल कर रहे हैं, वो गवर्नेंस को भी कंट्रोल कर रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं राजा भी परेशान है और किंग भी चर्च की डोमिनेंस से दुखी हैं। तो यहाँ पर समझेंगे कि कैसे यहाँ पे चर्च की डोमिनेंस शुरू हो रही है। सो फ्यूडल सिस्टम की अगर हम बात करें तो इस सिस्टम के अंतर्गत बहुत ज़्यादा करप्शन था और पीजेंट्स को बहुत ज़्यादा दबाया जा रहा है और सामंतों ने किसी भी प्रकार से विकास नहीं होने दिया। इन सारी चीज़ों से अनअवेयर ज़्यादातर ऐसा होता था कि जो ऊपर राजा हैं वो लोकल लेवल पर चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं कि लोगों को क्या चाहिए। तो इस पॉलिटिकल सिस्टम का जो स्ट्रक्चर है वो बड़ा ही ऑप्रेसिव एंड सप्रेसिव है पीजेंट्स के लिए। और इसके बाद हम देखते हैं कि 1348 में एक ब्लैक डेथ डिजीज प्लेग फैल गया था। प्लेग एक ऐसा इन्फेक्शन है जो चूहों से फैलता है और अनहाइजीनिक कंडीशन में ये बहुत ज़्यादा फैल जाता है। तो ये बहुत तेज़ी से प्लेग फैल रहा था, जिसके बाद फेमाइन हो गया, भुखमरी हो गई, अकाल पड़ गया और यूरोपियन पॉपुलेशन जो है बहुत ही डिजास्ट्रस सिचुएशन में फंस चुकी थी। एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बिल्कुल ख़त्म हो चुका था, खेती बाड़ी नहीं हो रही थी। तो अब लोगों ने व्यापार पर ध्यान देना शुरू कर दिया था और व्यापार को ये लोग संभाल रहे थे। इसके बाद हम देखते हैं कि फ्यूडल लॉर्ड्स की इनकम भी इफेक्ट हो रही है क्योंकि किसान टाइम पर इनको टैक्स नहीं दे पा रहे हैं। तो ऐसे में जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं इन्होंने अपने कंट्रोल को और टाइट किया और काफ़ी ज़्यादा परेशान करना शुरू किया पीजेंट्स को, जिसके बदले में पीजेंट्स ने रिवोल्ट्स किए। और ये रिवोल्ट्स जो हैं यूरोप में एक बहुत बड़े हिस्से में, अगर आप ध्यान से समझें तो ईस्टर्न यूरोप का जो इलाका है यहाँ पर तो ये इतना सक्सेसफुल नहीं हुआ, पर वेस्टर्न यूरोप में ये सभी रिवोल्ट सक्सेसफुल हुए। और उसके बाद लोगों ने समझा कि कुछ ना कुछ नए विकास की ज़रूरत है, एक नया तरीका अपनाना ही होगा। तो पीजेंट्स जो हैं परेशान है फ्यूडल लॉर्ड से, सामंतों से। और फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ सेंचुरी में यहाँ पर पीजेंट्स बहुत सारे रिवोल्ट कर रहे हैं और ये पीजेंट्स के जो रिवोल्ट हैं पूरे यूरोप में हो रहे हैं। इस रिवोल्ट की वजह से फ्यूडल लॉर्ड्स की जो पावर है वो कमज़ोर हो रही है और एक कॉन्सेप्ट ऑफ नेशन बिल्डिंग आ गया है कि हम अपना नेशन खुद बनाएंगे और अपनी गवर्नेंस खुद चलाएंगे, हमें कोई सामंत नहीं चाहिए, हम बिना सामंतवादी व्यवस्था के आगे बढ़ना चाहते हैं और खुद ही अपना व्यापार करना चाहते हैं। अपने व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए इन लोगों ने एक नया कॉमर्शियल रेवोल्यूशन किया। कॉमर्शियल रेवोल्यूशन में ये लोग कॉमर्शियली अपने आप को ट्रेड एंड कॉमर्स के द्वारा ग्रो कर रहे थे। व्यापार जब बढ़ने लगा तो व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए, प्रॉफिट को आगे बढ़ाने के लिए ज़रूरत थी मशीनों की। अलग-अलग प्रकार की मशीनें आई, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, हर चीज़ का विकास हुआ। इसी विकास को हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कहते हैं। लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की जो एक क्रांति शुरू हुई, औद्योगिक क्रांति, इसकी इंस्पिरेशन कहाँ से आ रही है? तो इसकी इंस्पिरेशन आ रही है रिनाइसेंस के द्वारा। रिनाइसेंस यानी कि पुनः जागरण, ये 14 से 16 सेंचुरी का टाइम पीरियड है। तो 14 सेंचुरी में लोग इतना परेशान हो चुके थे और जो डार्क एज है चर्च का उससे इतना दुखी हो चुके थे कि लोगों को एक नया रास्ता चाहिए था अपने विकास के लिए, और ये इन्हें मिला रिनाइसेंस के द्वारा। रिनाइसेंस यानी कि पुनः जागरण, अवेयरनेस, रैशनलिज्म, रीजनलिज्म। हम लोग समझें कि हम कहाँ रहते हैं, क्यों रहते हैं, क्या करते हैं। रैशनल थिंकिंग होनी चाहिए, कोई लॉजिक होना चाहिए किसी भी काम को करने के लिए। सिर्फ इसलिए कि चर्च ने ऐसा बोल दिया है, ये ऐसा ऑर्डर आ गया है चर्च से, तो अब हमें यही करना पड़ेगा, ये ज़रूरी नहीं है। रिलीजन का रियल मतलब क्या है, क्यों हम धर्म को फॉलो कर रहे हैं, क्यों नहीं हम कोई प्रोग्रेस करते, क्यों नहीं हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी को ला रहे हैं। और इन सब चीज़ों से ऊपर एक बहुत बड़ी वैल्यू थी जिसे रिनाइसेंस के द्वारा हमने पाया, और वो थी ह्यूमनिज्म की वैल्यू, मानवता की वैल्यू। कि सबसे पहले मानवता को सीखो कि तुम ह्यूमन हो, और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि भाई तुमने एक मनुष्य योनि में जन्म लिया है और मनुष्य के पास इतनी सारी शक्तियां हैं, तो क्यों ना हम इन शक्तियों का पूरा प्रयोग करें और अपने देश का विकास करें। और इसलिए ये लोग अवेयर हो गए, इनके अंदर ये जागरूकता आई कि हमें नई-नई चीज़ों की तलाश करनी चाहिए, हमें नए-नए इलाकों को ढूंढना चाहिए और नई इन्वेंशंस करनी चाहिए। इन चीज़ों को सपोर्ट किया इनके राजाओं ने। यहाँ पर प्रिंस हेनरी का एग्जाम्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि नेविगेटर के नाम से भी जाने जाते थे, उन्हें नेविगेटर बुलाया जाता था, ये इनका निक नेम था क्योंकि उनको नेविगेशन का बहुत शौक था। ऐसे कई सारे राजा थे, इवन क्वीन एलिजाबेथ वन, वो भी इसको सपोर्ट करती थी और उन्होंने कहा कि यस, हमें नई डिस्कवरीज करनी ही चाहिए। ऐसे में इनको जब अवेयरनेस आई तो इन्होंने सोचा कि कैसे हम एक बदलाव लाएं। तो ये जो रिनाइसेंस है, ये रिनाइसेंस सबसे पहले कहाँ आया था, ये आप मुझे बताएंगे कमेंट्स में, ठीक है। जो लोग रिकॉर्डिंग देख रहे हैं वो रिकॉर्डिंग भी बताएंगे, ठीक है। रिकॉर्डिंग में भी आप लोग बता सकते हैं, अपना रिकॉर्डिंग देख के कमेंट्स में आंसर दे सकते हैं। एंड मैं पर्सनली सभी स्टूडेंट्स के कमेंट्स ज़रूर चेक करती हूँ कि कितने स्टूडेंट्स हमें सही आंसर्स दे पा रहे हैं।
ओके, और जितने लोग अभी तक हमारे ज्वाइन हो चुके हैं, please like the video, share the video and live आपको डेली जुड़ना है साढ़े बारह बजे। हम लोग जो है साढ़े बारह बजे डेली लाइव स्टार्ट कर देते हैं सेशन को, so you need to come and join. कहाँ से शुरू हुआ था रिनाइसेंस सबसे पहले, ये आज का सवाल है आपके लिए। बिल्कुल कंटिन्यू चलेंगी क्लासेस। और कल की क्लासेस किस किस ने देखी है, कौन कौन आया था कल? कल हमने एक पहले ही दो चैप्टर्स कवर कर लिए हैं, एक ही क्लास में हमने दोनों चैप्टर कवर कर लिए थे, क्योंकि फर्स्ट एंड सेकंड चैप्टर जो है स्पेक्ट्रम का वो काफ़ी ज़्यादा you know important नहीं है, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग वाला चैप्टर था, तो हमने दोनों ही चैप्टर्स को कंबाइन करके एक ही क्लास में ख़त्म कर लिया। ये तीसरा लेसन है स्पेक्ट्रम की बुक का जिसे हम पढ़ रहे हैं। और ये जो बैकग्राउंड मैं आपको समझा रही हूँ, ये बैकग्राउंड इसीलिए हम समझ रहे हैं ताकि हम लोग समझें कि कैसे यूरोपियंस इंडिया आए और क्यों आए। ठीक है, तो इटली से शुरू हुआ। इटली में कौन से शहर से शुरू हुआ? इटली में कौन से शहर से शुरू हुआ? <clears throat> हाँ, अब यहाँ पे एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है सिन्हा अमन ने, and I really like this thing जब आप सोचते हो और सोच के क्वेश्चन पूछते हो। सिन्हा अमन, आपने ये पूछा है कि ma'am without increasing agriculture how did they promote trade and commerce? ये कैसे पॉसिबल है कि जब एग्रीकल्चर को इंक्रीज नहीं किया जा रहा तो बिना खेती बाड़ी के ये लोग व्यापार कैसे करने लगे? मतलब प्राइमरी एक्टिविटीज़ नहीं हुई और सेकेंडरी एक्टिविटीज़ इतनी ज़्यादा होने लगी, ये कैसे हुआ, राइट? ये आपका क्वेश्चन है। सो इसको समझेंगे। यहाँ पर ध्यान दीजिए कि ट्रेड एंड कॉमर्स को ये लोग बढ़ावा दे रहे हैं इसलिए क्योंकि इन्हें लगता है कि खेतों में इतना ज़्यादा पैसा नहीं है, खेती बाड़ी ख़त्म नहीं हुई है, वो हो रही है, पर उसकी पोजीशन बड़ी स्टैग्नेंट है, रुकी हुई है। और खेती बाड़ी का दोबारा से एग्रीकल्चरल जो रेवोल्यूशन है वो फिर से आएगा फिफ्टींथ सेंचुरी में रिनाइसेंस के बाद। तो रिनाइसेंस जब हुआ तो फिर से एग्रीकल्चर के अंतर्गत मिक्स्ड क्रॉपिंग, क्रॉप रोटेशन और सॉइल की फर्टिलिटी पर ध्यान देना, <clears throat> ये सारी चीज़ें ये लोग शुरू कर देंगे। तो एग्रीकल्चर का विकास होगा और ऐसा नहीं है कि सिर्फ व्यापार होगा। लेकिन इनिशियली जब इन्होंने देखा कि फ्यूडलिज्म के अंतर्गत एग्रीकल्चर को ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिल रहा है तो इन्होंने ट्रेड एंड कॉमर्स शुरू किया था। लेकिन trade and commerce starting stage पर है, वो एक्टिव स्टेज पर कब जाएगा? जब रिनाइसेंस हो गया उसके बाद। तो रिनाइसेंस होने के बाद यूरोपियन इकोनॉमी दोबारा से इवॉल्व होगी और एक नए सिरे से शुरुआत होगी जहां एग्रीकल्चर का भी डेवलपमेंट होगा और इंडस्ट्री का भी डेवलपमेंट हो जाएगा। लेट्स अंडरस्टैंड हाउ. ध्यान से देखेंगे इसको।
फोर्टीन्थ एंड सिक्सटीन सेंचुरी में क्या हो रहा है, रिनाइसेंस हो रहा है, यानी कि पुनः जागरण हो रहा है। अब क्या हो रहा है कि जो यूरोपियन सोसाइटी है ये रिफॉर्म हो रही है, इसके अंदर बहुत सारे सुधार हो रहे हैं कि क्यों चर्च ने हम सबकी आँखों को बंद कर दिया है, क्यों नहीं हम अपनी आँखें खोल करके दुनिया को देख पा रहे हैं और क्या हो रहा है दुनिया में, कहाँ कौन सी नई नई जगहें हैं, हम उसको क्यों नहीं तलाश कर पा रहे हैं। ऐसे में जब लोगों को बिल्कुल एकदम से हड़का के रखा हुआ है कि तुम अपनी आँखें नहीं खोलोगे, बंद करके रखो, बिल्कुल तुम्हें जो है इसी अंधेरे में रहना होगा और तुम्हें अगर कोई प्रकाश चाहिए तो वो सिर्फ जीसस का प्रकाश है, वो केवल चर्च का प्रकाश है, जब चर्च कहेगा तब तुमको वही काम करना है और कुछ नहीं करना। तो ऐसे में कुछ लोगों ने अपनी आँखें खोली और चुपके से देखने की कोशिश की कि क्या चल रहा है दुनिया में, और उन्होंने देखा कि दुनिया में तो बहुत कुछ है, ये चर्च का डोमिनेंस तो बहुत गलत है, और राजा भी इस चीज़ से परेशान थे क्योंकि रूलर्स की पोजीशन को लेजिटिमाइज करने के लिए चर्च ने सब कुछ कंट्रोल किया हुआ था कि भाई तुम राजा हो तब तक राजा हो जब तक चर्च तुमको सपोर्ट कर रहा है। अगर कल को हमने तुम्हें कह दिया कि तुम राजा बनने लायक नहीं हो तो तुम्हारी सारी डिवाइन पावर्स खत्म हो जाएँगी, लोग तुमको टैक्स नहीं देंगे और लोग तुमको राजा बनने से हटा देंगे, तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। तो राजा को भी डरा कर रखा हुआ है। तो राजा भी सोचते थे यार कैसे इस चंगुल से बाहर निकलें, क्या करें कि कैसे हम लोग अपना खुद का डोमिनेंस शुरू करें। तो राजा को भी लगा कि लोगों को सोसाइटी में ज़रूरत है कि कोई उन्हें पैट्रोनेज दे, कोई उनके बिजनेस को सपोर्ट करे, कोई उनको स्पॉन्सर करे, पैसा दे, इन्वेस्टमेंट करे उनके ऊपर, पढ़ाए लिखाए, उन्हें आगे बढ़ने दे, उन्हें ट्रैवल करने दे, उन्हें नए रास्तों को ढूँढने दे और उन्हें परमिशन मिले इन सब चीज़ों को करने की। और इसीलिए यूरोपियन जो स्टेट सिस्टम है इसके अंदर मोनार्की को हमें पूरा श्रेय देना चाहिए कि कुछ ऐसे राजा थे जिन्होंने कहा कि ठीक है हम आपके बिजनेस को स्पॉन्सर करेंगे, आप सब मिल करके कंपनी बनाओ, कंपनी साथ में मिल करके अपना जो है ग्रुप बनाओ, हम आपके गिल्ड्स को सपोर्ट करेंगे, स्पॉन्सर करेंगे और आपका पूरा जो है व्यापार हमारे अनुसार चलेगा और हम उसको आगे बढ़ाएँगे, आप चिंता मत करो, आप व्यापार करो और जो करना है करो। तो इस तरीके से जब रूलर्स ने लोगों को सपोर्ट दिया यूरोप में तो यहाँ पे रिफॉर्म हुए, लोग बाहर गए। और रिनाइसेंस का मतलब यही है कि रिनाइसेंस मतलब पुनः जागरण, मतलब एक नई अवेकनिंग, नई शुरुआत, नई जिंदगी, नई दुनिया, एकदम न्यू लाइफ। जो पुराना सिस्टम है उससे बिल्कुल निकल के डार्क एज को ख़त्म करो, फ्यूडलिज्म को ख़त्म करो, ये पिछड़ापन जो है उसको ख़त्म करो, ठीक है, धर्म के नाम पे अंधविश्वास को ख़त्म करो और एक नए सिरे से रैशनल तरीके से लॉजिकल थिंकिंग के साथ ह्यूमनिज्म की वैल्यू के साथ एक नई दुनिया की शुरुआत करो जो नए सिरे से एक नए ढंग से लोगों को विकास की तरफ लेकर के चला जाएगा। तो ये जो फ्रेंच वर्ड है रीबर्थ, इससे निकला है। रीबर्थ यानी नया जन्म, एक नया जन्म हो गया, एक नया जन्म हुआ यूरोप का और इस पीरियड में नए नए इनोवेशंस हुए, imagination, creativity, logical thinking, rationalism, humanism, ये सब चीज़ों की शुरुआत हुई। और यहाँ पर यूरोपियन जो सोसाइटी है वो पूरी तरीके से डिस्कस करने लगी, सवाल उठाने लगी कि ये फ्यूडल सोसाइटी की एफिशिएंसी तो कुछ है ही नहीं, क्यों ये फ्यूडल सोसाइटी काम कर रही है, क्या कर रहे हैं राजा, क्या कर रहे हैं सामंत, क्यों चर्च हमें बुला रहा है, हम क्यों जाएं, हम क्यों काम करें, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम इस तरीके से क्यों नहीं अपने जीवन को सुधारते कि हमारा जीवन थोड़ा अच्छा हो। ऐसे में जो ट्रेडर्स हैं, बैंकर्स हैं, उन्होंने लोगों को समझा कि हाँ लोग अब पैसा कमाना चाहते हैं, भाई बहुत हो गया, ये लोगों को गरीबी का जीवन अब नहीं जीना है, ये लोग खेती बाड़ी कर करके बहुत पक चुके हैं और अब इनको चाहिए ट्रेड एंड कॉमर्स, व्यापार। तो चलो व्यापार को सपोर्ट करो, पैसा लगाओ, पूंजी लगाओ, इन्वेस्टमेंट करो। और इन चीज़ों को एक नए क्लास ने पॉपुलराइज किया, ट्रेड एंड कॉमर्स को। ट्रेड एंड कॉमर्स की नई क्लास पॉपुलराइज कर रही है और मर्सेंटलिज्म हो रहा है और एक ऐसा सिस्टम हो रहा है जहाँ पे राजा खुद इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं। इटालियन जो you know Italian and Arab monopoly है वो हो चुकी है सारे ट्रेड रूट्स पर। जैसा कि मैंने आपको बताया, इटली की लोकेशन देखोगे अगर आप तो आपको पता चलेगा कि इटली जो है ये इस तरीके से मतलब पूरा ओवर पावर किए हुए है कि ये किसी को एक्सेस ही नहीं दे रहा है। ये देख सकते हैं आप, ये इटली है, ठीक है, एकदम बूट की तरह इसका मैप है, जूते की तरह, जो बूट्स नहीं पहनते हैं पैरों में, बिल्कुल वैसा ही इसका मैप है। तो इसने सबको अपने जो है जूती के नीचे ही रखा हुआ था, समझ लो। इटली बोलता है कि हम किसी को एक्सेस नहीं देंगे, ठीक है। ऑटोमन तुर्की रूलर्स कहते हैं कॉन्स्टेंटिनोपल हमारा है, इस्तांबुल हमारा है, जितने भी ट्रेड रूट्स यहाँ से होकर के गुजरेंगे वो हमारे कंट्रोल में है। अब लोकेशन देखो कितनी इंपॉर्टेंट है, पूरी दुनिया को अपने कंट्रोल में रखने वाली लोकेशन है। कहीं से भी व्यापार करोगे, आओगे और जाओगे तो फिर क्या होगा, यहीं से आओगे यहीं से जाओगे, है ना। कहते ना वो कहाँ जाइएगा, घूम करके लौट करके यहीं आइएगा, तो यहीं आ रहे हैं घूम करके, क्या हो सकता है, कुछ नहीं किया जा सकता था। यूरोपियंस को लगता है कि यार इंडिया से अगर हमें मसाले चाहिए, कैलिकोस चाहिए, सिल्क चाहिए, सिनेमन चाहिए, कार्डमम चाहिए, तो कहाँ से लेंगे। तो ये बोलते थे कि भाई मुस्लिम इंटरमीडियरीज कि आप हमको कमीशन दो, तो कमीशन देने के चक्कर में प्रॉफिट जो है वो मुस्लिमों का हो जाता था। वो भारत का सामान एशिया के दूसरे सामानों को सारा इकट्ठा करके यूरोपियन मार्केट में देते थे, बदले में मुस्लिम्स जो हैं मिडल मैन बने हुए थे। अब ये मुस्लिम्स बोलते हैं कि अगर आप हमें पैसा नहीं दोगे तो हम आपको सामान नहीं देंगे। यूरोपियंस को लगा कि यार ऐसे में तो प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है, ठीक है, हम जो है दस रुपए की चीज़ है उसको आठ रुपए में खरीदते हैं, फिर उसको जब दस रुपए में बेच रहे हैं तो हमें दो रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। तो हम क्या ऐसा करें कि कुछ इस तरीके से काम करें कि भाई और ज़्यादा हमको फ़ायदा हो, और किस तरीके से हम जो है और ज़्यादा ऐसा कुछ करें कि हमें ये सामान सस्ते में इजीली डायरेक्टली मिल जाए, ठीक है, मतलब हमें जो सामान है वो जितने का है उतने का ही मिले और कोई उस पर ऊपर से हमें कोई टैक्स कमीशन ना देना पड़े। तो इसके लिए ज़रूरत क्या थी कि नए रास्ते को ढूंढेंगे। अब जब नए रास्ते को ये लोग ढूंढने के लिए निकले हैं तो इसमें इनको कई साल लगे और बहुत कोशिशें हुई। मतलब वास्को डी गामा पहला नहीं था, इससे पहले भी बहुत सारे ट्रेडर्स आए और उन्होंने कोशिश की, लेकिन वो यहाँ तक सक्सेसफुली पहुंच नहीं पा रहे थे। ऑटोमन तुर्की रूलर्स ने ऑटोमन एम्पायर को पूरी तरीके से फैला लिया था, सभी लैंड रूट्स को कब्जा कर लिया है, रेड सी को कब्जा कर लिया है और इस्लामिक रूलर्स की पूरी की पूरी मोनोपोली शुरू हो चुकी है। जैसा कि अभी हमने मैप में देखा, भारत तक आने के सभी रास्ते सब कुछ जो है इनके कब्जे में है। इस्तांबुल, बगदाद, पूरा पर्शिया का इलाका, सारा रेड सी का इलाका सब इनके पास है। पर इनके पास एक बहुत बड़ी चीज़ की भारी कमी है। इनके गल्फ के एरिया में, इनके रेड सी के आसपास के इलाकों में टिम्बर की बहुत कमी थी, टिम्बर की लकड़ी नहीं थी इनके पास। अब टिम्बर की कमी होने की वजह से बताओ क्या हो जाएगा, टिम्बर नहीं है और टिम्बर की लकड़ी का क्या फायदा है बताओ। इसकी वजह से इन्हें एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज मिल रहा है, a very big disadvantage. Do you know what is that? देखो भाई, अगर आप लाइव आ रहे हो और लाइव आकर के अगर आप हमसे गुफ्तगू नहीं करेंगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। हाँ, ये जो है पूछ रहे हैं पारुल की मैम ये जो सारी यूरोपियन कंट्रीज इंडिया ही क्यों आई, बाकी एशियन कंट्रीज में इनका इंटरेस्ट क्यों नहीं था? बिल्कुल था। इंडिया के अलावा ये लोग अफ्रीका भी गए, ये लोग वियतनाम भी गए, ये लोग जापान भी गए, चाइना भी गए, सब जगह गए थे ये। सबसे पहले ही अमेरिका गए, फिर वहाँ से अमेरिका वालों ने निकाल दिया, अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ, और उसके बाद फिर इन्होंने कोशिश की कि चलो चाइना जाते हैं, जापान जाते हैं, वहाँ से भी इनको निकाल दिया गया। कुछ समय ये लोग वियतनाम में भी गए, इंडिया में आए, ठीक है, फिलीपींस में आए, इंडोनेशिया में आए, ये हर जगह फैले हुए थे। ये मत सोचो कि ये सिर्फ इंडिया में ही इनका इंटरेस्ट था। इंडिया में इनका इंटरेस्ट तो था ही, पर इनके और भी दूसरे इलाके थे जहाँ पर इन्होंने कॉलोनीज बनाई थी।
Okay, <clears throat> very nice Pratyush Mishra and Mir Wasim, ship building के लिए। शशांक ने भी सही आंसर दिया है, जहाज बनाने के लिए। अब इनके पास जो जहाज हैं वो ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, ठीक है। आपने देखा है ना, कभी मूवीज़ में देखा होगा, वो जो अरबी होते हैं, है ना, एकदम पूरे बुरका वुरका पहनते हैं, फुल कवर रहता है बॉडी, और वहाँ पे एकदम रेतीली इलाके होते हैं, है ना। वहाँ पे क्या है, खजूर मिल रहा है बस, तो खजूर के पेड़ है ना, तो भाई खजूर के पेड़ हैं, खजूर खाओगे बस, और क्या करोगे। अब खजूर के पेड़ काट करके जहाज तो बनाओगे नहीं। अब जहाज कौन बनाएगा? जहाज बनाएंगे पोर्तुगीज। और जहाज में भी ऐसे जहाज, जहाजों के ऊपर तोप लगा रखी है, कैनन्स लगे हुए थे इनके शिप्स के ऊपर। ये सबसे बड़ा रीजन है पोर्तुगीज का जीतने के पीछे। उन लोगों ने अपने जहाजों के ऊपर तोप लगा रखी है भाई, मतलब सोच नहीं सकते आप कि इन लोगों के पास टिम्बर की इतनी ज़्यादा कमी थी कि पोर्तुगीज को इससे बहुत फ़ायदा मिला। अब ये जो इटालियंस है ये बोले कि ना, हम तो नहीं बताएंगे तुमको, हमारी नॉलेज है, हम तुमको रास्ता नहीं बताएंगे, हम तुमको मैप नहीं देंगे, हम तुमको रूट्स नहीं बताएंगे, हम तुम्हारी हेल्प नहीं करेंगे। क्योंकि इन लोगों के अपने यूरोपियन जो रूलर्स हैं ना, इनके बीच में अपना ही एक दूसरे से बहुत कंपटीशन है, ठीक है। ये इंडिया में बोलते हैं ना, भारत के सारे राजा रजवाड़े सब लड़ रहे थे आपस में, तो ये कौन सा अच्छे थे, ये भी आपस में लड़ ही रहे थे, ये भी आपस में लड़ रहे हैं। और इन, इन्होंने तो इतनी लड़ाई की, पूरा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो गया। इनकी आपसी रंजिशों की वजह से ही तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ है, और पूरी दुनिया को भी उस लड़ाई में इन्वॉल्व कर दिया। और ये कहते हैं कि भारत में लोग लड़ाई करते हैं, बोले लड़ाई तो सब जगह लोग करते हैं, लोग जहाँ पे चार लोग रहेंगे वहाँ थोड़ी बहुत लड़ाई तो होगी, तो सब अपने डोमिनेंस की लड़ाई करते हैं, हर कोई डोमिनेंस की लड़ाई कर रहा था, तो यहाँ पे भी लड़ाई हो रही। और ब्रिटेन और फ्रांस बहुत ही ज़्यादा लड़ते थे, मतलब सबसे ज़्यादा अगर कोई दुश्मन था ब्रिटेन का तो वो फ्रांस थे, ठीक है, फ्रांस से सबसे ज़्यादा इनकी लड़ाई हुआ करती थी। तो अब आप देखेंगे कि क्या होता है कि जो टिम्बर है इसकी कमी है इस इलाके में, लेकिन इटालियंस ने रास्ता नहीं दिया हुआ है। इटालियंस बोल रहे हैं हम दूसरों को अपना कोई रास्ता नहीं बताएंगे, हम अपनी स्कीम जो है वो लीक नहीं करेंगे, स्कीम किसी को नहीं बताएंगे, हमारी स्कीम है। अब ये लोग क्या कह रहे हैं यूरोपियंस की, क्या करें। अब जब भी किसी को कहते हैं ना कि सबसे बड़ी अगर कोई पावरफुल you know एक जील आती है, वो आती है रिलीजन से, धर्म के नाम पे लोगों से आप कुछ भी करवा सकते हो। अब यहाँ पे इनको लगा कि यार हमें अपने क्रिश्चियनिटी का भी प्रचार प्रसार करना है। अभी देखो इस्लामिक रूलर्स को, क्या भाई फटाफट जो है पूरा इस्लाम फैला दिया है हर जगह, हमें भी क्रिश्चियनिटी को फैलाना है, तो हम कैसे अपने गॉड की ग्लोरी को आगे बढ़ाएं। तो एक तो हमें क्रिश्चियनिटी को फैलाना है, दूसरा अपने को व्यापार भी करना है, ठीक है, व्यापार भी करना है। तो spirit of God glory gold, ठीक है, गॉड ग्लोरी गोल्ड, ये तीनों इनकी स्पिरिट है कि एक तो हम अपने भगवान का प्रचार प्रसार करेंगे, अपने जीसस का प्रचार प्रसार करेंगे, और इससे हमारे देश की ग्लोरी बढ़ेगी, हम प्राउड फील करेंगे, हमारा डोमिनेंस होगा दुनिया पे, और गोल्ड भी मिलेगा। तो इसीलिए हमें जो है ट्रैवल करना होगा, नए नए रास्ते ढूंढने होंगे। अब ये जो है इनके अंदर क्रिश्चियनिटी बढ़ाने की जील भी है, डिज़ायर भी है, और इसी स्पिरिट को जो कि हम कहते हैं कि भाई हम अपने देश में खूब पैसा लाएंगे, गॉड ग्लोरी एंड गोल्ड के नाम से जाना जाता है। अब इसमें जो है मर्चेंट कैपिटलिज्म की शुरुआत हुई। राजाओं ने बोला कि देखो तुम अलग-अलग ग्रुप्स बना के व्यापार मत करो, एक कंपनी बना लो, ठीक है, एक कंपनी बना लो, उस कंपनी में सारे व्यापारी मिल जाओ और मिल करके व्यापार करो और राजा तुमको सपोर्ट करेगा, मतलब हमारी गवर्नमेंट तुमको सपोर्ट करेगी, सरकारी रूप से तुमको पैसा दिया जाएगा, पावर दिया जाएगी, आर्मी दी जाएगी और तुम जाकर के पूरा स्पॉन्सरशिप लेकर के व्यापार करो, ठीक है। तो यहाँ के सारे मर्चेंट्स को लगा कि ये तो बहुत अच्छा तरीका है, हम कॉमर्शियल रेवोल्यूशन कर लेंगे, हम फटाफट से अपने तरीके से सारे ग्रुप्स बनाएंगे और व्यापार करेंगे। तो जो ज्योग्राफिकल एक्सप्लोरेशंस ये लोग कर रहे थे, इसमें ये नई नई कॉलोनीज जो हैं ढूंढ रहे हैं। क्यों ढूंढ रहे हैं? क्योंकि जब किसी लैंड को एक्वायर करेंगे, गुलाम बनाएंगे तो वो कॉलोनी बन जाएगी, उसका रॉ मटेरियल भी ले लेंगे और उसके मार्केट में अपना सामान भी बेचेंगे। तो बहुत हद तक इनको कॉलोनीज की डिस्कवरी का एक बहुत बड़ा इनके अंदर जील आ गया। अब ये जो है बहुत ज़्यादा इस अपॉर्चुनिटी की तलाश में है कि कैसे हम अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करें, ठीक है। तो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए इस अपॉर्चुनिटी का तलाश करना, ये एक्सप्लोर करना कि कैसे हम न्यू कॉलोनीज में जाएं और कैसे हम ज़्यादा व्यापार बनाएं, इस व्यापार बनाने के सिलसिले को, इस ट्रेड प्रॉफिट को ही हम क्या कहते हैं, मर्चेंट कैपिटल कहते हैं। और इसी की वजह से फ्यूडल इकोनॉमी खत्म हुई और कैपिटलिज्म की शुरुआत हुई, कॉमर्शियल रेवोल्यूशन आया और यूरोप में कॉमर्शियलाइजेशन हुआ। यानी कि पहले रिनाइसेंस आया, उसके बाद कॉमर्शियल रेवोल्यूशन आया, उसके बाद साइंटिफिक रेवोल्यूशन आया और फिर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया। तो आप सीधा जंप करके इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पढ़ते हो, और जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पढ़ते हो तो आप ये पढ़ते हो कि इंडस्ट्री बन गई थी, मशीनें आ गई थी, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, फैक्ट्री खुल गई, इसी को हम इंडस्ट्रियलाइजेशन कहते हैं। पर ऐसा नहीं है। औद्योगिक क्रांति का मतलब उद्योग की शुरुआत नहीं, औद्योगिक क्रांति का मतलब है कि आपके हर चीज में बहुत ज़्यादा विकास हो रहा है। आपकी जो है ट्रेड एंड कॉमर्स तो बढ़ ही रहा है, साथ ही साथ बहुत अच्छा ट्रांसपोर्टेशन है, कम्युनिकेशन है, प्रिंटिंग प्रेस है, एडवर्टाइजमेंट के साधन है, नेविगेशन के साधन है, नई नई प्रकार के इक्विपमेंट्स बन रहे हैं, वेपन्स बन रहे हैं, शिप बिल्डिंग हो रही है, हर चीज़ का विकास हो रहा है। कोई एक काम नहीं किया जा रहा है यहाँ। यहाँ पर सिर्फ इंडस्ट्री नहीं खोली जा रही है कि भाई चलो उद्योग शुरू कर लेते हैं, ऐसे उद्योग नहीं होता है। उद्योग के लिए ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, एनर्जी, हर तरह के साधन चाहिए और वो सारे साधन इनको मिल चुके थे, इसीलिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ। और उसके बाद हम ये देखते हैं कि कॉमर्शियल रेवोल्यूशन की वजह से पैसे कमाने का लालच एक बहुत बड़ा लालच, तो इन्हें बहुत ज़्यादा लालच है और लालच है सफलता का। ये सफलता का लालच इन्हें बहुत दूर तक ले जाएगा, इन्हें एनकरेज करेगा कि और ज़्यादा नए रास्ते ढूंढो, और ज़्यादा नए मार्केट ढूंढो, और ज़्यादा नया व्यापार करो। जितना व्यापार करोगे उतना पैसा मिलेगा, उतना कमाओगे, उतने अमीर हो जाओगे। तो बस ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाओ, खूब व्यापार करो। अब ऐसे में ये लोग ऑर्गेनाइज ट्रेड करने लग गए, ज्वाइंट स्टॉक कंपनीज आई, जहाँ पे सारी कंपनीज अपना स्टॉक मिला के, पैसा मिला के, जोड़ करके व्यापार करते थे कि आइए हम सब मिल करके व्यापार करेंगे और प्रॉफिट को आपस में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इसका मतलब ये है कि अब पहले से ज़्यादा पैसा है, चार्टर्ड कंपनीज आ चुके हैं जो कि गवर्नमेंट के द्वारा जो है संरक्षित हैं, गवर्नमेंट ने चार्टर दिया हुआ है। जैसे क्वीन एलिजाबेथ ने चार्टर इशू किया ईस्ट इंडिया कंपनी को कि तुम जाओ और भारत में व्यापार करो, यानी कि सरकारी दस्तावेजों के द्वारा इस चीज को सरकारी रूप से संरक्षित किया जाता था कि आपके अलावा कोई और कंपनी ऐसी नहीं होगी जिसे हम परमिशन देंगे ट्रेड करने के लिए। तो आपको सरकारी रूप से लाइसेंस मिल रहा है, आपको सरकारी रूप से ग्रुप बनाने की आज़ादी है, आप मिल करके अपना जो है स्टॉक इकट्ठा करो, सारा पैसा इकट्ठा करो और सब लोग मिल करके ऑर्गेनाइज ट्रेड करो। ऐसे में जो मर्सेंटलिज्म है, ये वो पीरियड था सेवनटीन सेंचुरी में जब खुद कैपिटलिज्म को सपोर्ट करते हुए मर्सेंटलिज्म आया और खुद जो रूलर्स हैं वो इसको स्पॉन्सर कर रहे हैं। इसका क्या मतलब है कि रूलर्स स्पॉन्सर कर रहे हैं, गवर्नमेंट स्पॉन्सर कर रही है कंपनीज को कि जाओ और व्यापार करो। इकोनॉमिक थ्योरी है एक्यूमुलेशन ऑफ कैपिटल, ज्यादा से ज्यादा कैपिटल को एक्यूमुलेट करो, जितना हो सके सब बटोर लो, सारा पैसा खूब ले आओ, खूब फ्री ट्रेड करो, फ्रीली व्यापार करो, अपना सामान जहां मर्जी बेचो, वहां भी जाओ यहाँ भी जाओ, खूब जहां से पैसा आए सारा एक्यूमुलेट कर लो। और साइंटिफिक आइडिया डेवलप हो रहा है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो रहा है। ब्रिटेन से शुरुआत हुई क्योंकि ब्रिटेन ही एक ऐसा देश था जहां पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी, ना ही वहां पे कोई फ्रेंच रेवोल्यूशन या अमेरिकन रेवोल्यूशन जैसी क्रांति हुई थी और ना ही वहां पे कोई ऑटोक्रेसी के खिलाफ आवाज़ उठाता था। और रॉ मटेरियल की बहुत अच्छी जो है चीज़ें थी, आयरन एंड कोल के रिजर्व्स थे, stable government, iron and coal के अच्छे रिजर्व्स, ये काफ़ी था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के लिए। तो ब्रिटेन में शुरुआत हुई इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, इंग्लैंड से आगे बढ़ा और फिर इन लोगों ने अलग-अलग जगह पर अपने इंडस्ट्रीज को आगे बढ़ाने के लिए रॉ मटेरियल और मार्केट के लिए खोज शुरू की। तो जब कॉलोनीज ये बनाएंगे तो जिस, जिस जगह को, जिस भी कंट्री को ये एक्वायर करेंगे उस जगह को ये कॉलोनी बोलते हैं, यानी कि गुलाम देश, जिससे ये लोग गुलामी करवाएंगे। क्या करेंगे कि उनसे रॉ मटेरियल लेंगे सस्ते दामों पर और उस रॉ मटेरियल को ब्रिटेन लेके जाएंगे, अपनी इंडस्ट्री में उसे पूरा तैयार करेंगे, फिनिश्ड गुड को बनाएंगे और फिर उसे वापस कॉलोनीज में ही जाकर के बेच देंगे। यानी कि दो इंपॉर्टेंट चीजें इन्हें मिल रही हैं, रॉ मटेरियल एंड मार्केट। बहुत ही बढ़िया मार्केट्स, काफी अच्छी पॉपुलेशन वाले मार्केट्स, तो ये चीजें इनको मिली। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि 1498 में काफी पहले से ही पोर्तुगल यहाँ आ चुके हैं और इसके बाद फिर हम देखते हैं पुर्तगाल से इंडिया तक आकर के इन्होंने डिस्कवरी कर ली है। फिर डच आ गए, 1602 में डच आ गए। इसके बाद इंग्लिश आए 1608 में, जब इनकी पहली फैक्ट्री यहाँ से शुरू होती है। तो अंग्रेजों के आने से कई साल पहले ये लोग यहाँ पर पहुंच चुके हैं, मतलब 100 साल पहले ये लोग आ चुके हैं। तो फिर भी अंग्रेजों ने इनको हरा दिया, फिर भी अंग्रेजों ने इनको हरा दिया और उसके बाद अंग्रेजों की लड़ाई दूसरे यूरोपियन देशों के साथ भी होने लगेगी। यहाँ पर एक और चीज़ आप ध्यान से देख सकते हैं, ये एक मैप है, इस मैप में आपको कुछ इलाके हैं जो कि याद रखने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ देख सकते हैं आप एडन, ऑर्मूज, मलक्का, ये एक ट्रायंगल बना लो इस तरीके से। ये जो तीन इलाके हैं, ठीक है, अगर कोई इसको कैप्चर कर ले मतलब पूरा भारत लॉक हो गया, ठीक है। ये किसका आइडिया था, किसका आइडिया था एडन, ऑर्मूज और मलक्का को सीज करने का? Who gave this idea, who started this policy? इस पॉलिसी को कहते हैं ब्लू वाटर पॉलिसी। कौन था वो जिसने ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की थी? एक यहाँ पे क्वेश्चन है कि please complete history through MCQ. हाँ, एमसीक्यू करेंगे, we will you know do that. हम लोग वैसे एमसीक्यूज कर रहे हैं ऑलरेडी, स्पेशल क्लासेस में, हम डेली लाइव क्लासेस में एमसीक्यू कर रहे हैं। और रुचि आपने पूछा मैम मॉडर्न हिस्ट्री कब तक कंप्लीट हो? हाँ कब तक कंप्लीट, पहले शुरू करने दो मत तुम, है ना, कंप्लीट पहले करवा लो, लगेगा भाई टाइम, बहुत मोटी किताब है ये। <laughs> दो दो किताबें पढ़ रहे हैं, स्पेक्ट्रम भी पढ़ रहे हैं, Bipin Chandra भी पढ़ रहे हैं। It will take time, it will take around 2 months, it's a comprehensive course, तो टाइम लगेगा, 2 महीने लगेंगे पूरे यूट्यूब पे कवर करने में।
और उसके बाद फिर मैं यहाँ देख सकती हूँ कि सही आंसर अभी तक आया नहीं है। क्वेश्चन क्या पूछा था मैंने? सवाल ये था कि किसने शुरू की थी ब्लू वाटर पॉलिसी? बहुत हो गया जमीनों पर कब्जा करना, अब जमीनों के पीछे मत भागो, पानी पे तुम राज करो। अगर तुमने पानी पर राज किया और इंडियन ओशन को कब्जा कर लिया तो पूरा भारत भी तुम्हारा है और पूरी दुनिया भी तुम्हारी है। तो ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की थी फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने। Very important blue water policy, यानी कि इंडियन ओशन को पूरी तरीके से कैप्चर कर लिया जाए और इंडियन ओशन तक पूरी तरह से अपनी ही पहुंच हो। कार्टेज सिस्टम शुरू कर दिया यहाँ पे। क्या मतलब है कि भाई इस इलाके पे कोई और नहीं आएगा, किसी को भी अगर आना है तो पोर्तुगीज की परमिशन चाहिए। धीरे धीरे यहाँ पर ये लोग अपना व्यापार शुरू करेंगे। एडन, ऑर्मुज और मलक्का को आप ध्यान से देखो, और यहाँ पे देखो गोवा, गोवा को अल्बुकर्क ने कैप्चर कर लिया था, ठीक है। अल्बुकर्क एक गवर्नर थे इनके, पहले अल्मीडा आए, फिर अल्बुकर्क आए, फिर नीनो दी कुन्हा आए। तो अल्बुकर्क ने गोवा को बीजापुर के सुल्तान से कैप्चर कर लिया और इसके बाद हम देखते हैं कि इन लोगों ने बहुत बड़े इलाके पर बैटल ऑफ दीव भी हुई थी, इसके बारे में भी अभी डिस्कस करेंगे। तो आइए समझते हैं। <clears throat> तो भाई इनके जो राजा थे प्रिंस हेनरी, इनका एक निक नेम था, प्यार से इनको नेविगेटर भी बुलाया करते थे। नेविगेटर क्योंकि इन्हें नेविगेशन का बहुत शौक था, समुद्री रास्तों को ढूंढते थे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है। फिफ्टीन सेंचुरी में यूरोपियन मैरीटाइम सिस्टम में इनका नाम काफ़ी बड़ा है। काफ़ी ज़्यादा डिस्कवरीज और इन्वेंशन उन्होंने की, और इन्हें एक ऑब्सेशन था, एक पागलपन था कि कैसे मैं नए नए रास्तों को ढूंढूं, क्या करूं कि मुझे नए नए इलाके मिल जाएं, हर जगह मेरा कब्जा हो, हर जगह मेरा जो है एक रास्ता हो। इनका ये आइडिया था कि मैं जो है भारत तक नया सी रूट डिस्कवर करके ही रहूंगा, और ये हो गया। हालांकि इनके जीते जी ये सपना पूरा नहीं हो पाया, मतलब भारत तक जा करके फैक्ट्री वगैरह बनाने का, हाँ स्टार्ट हो चुका था, इन्होंने आइडिया दे दिया था। इसीलिए माना जाता है कि जो भी समुद्री रास्तों की खोज हुई, इन यात्रों की शुरुआत कहीं ना कहीं, इन यात्राओं की शुरुआत जो है ये प्रिंस हेनरी की ही देन है। सबसे पहले वास्को डिगामा आए, केप ऑफ गुड होप से होते हुए इन्होंने बोला बहुत हो गया, तुम तो बस होप ही करते रहोगे, तुम्हारी होप को पूरा करने का समय आ चुका है। और भारत तक सही रास्ता इन्होंने ढूंढ निकाला अब्दुल माजिद की मदद से। अब्दुल माजिद एक गुजराती पायलट थे। इन्होंने बोला हाँ भैया क्या बात है, बड़े उदास लग रहे हो। बोलता है कि यार इंडिया तक जाने का वो रास्ता ढूंढ रहे, मिल नहीं रहा यार, काफ़ी टाइम हो गया है। चलो ऐसी बात है, आओ हम लेके जाते तुमको, हम लेके जाएंगे। बस अब्दुल माजिद ने हेल्प की और पहुंच गए ये इंडिया। कैलिकट, कैलिकट के राजा ज़ेमोरिन, विदेशियों को देखते ही इंडियंस की आदत है कि आओ भाई सेल्फी ले लेते हैं, सेल्फी ले रहे, जो सेल्फी ले रहे जिसके साथ वो तुम्हारा फ़ोन लेके ही भाग जाएगा। यहाँ पे भी ऐसे ही हुआ।
ये जो है बोलते आओ सेल्फी लेते हैं जेमोरिन जी। तो जेमोरिन को क्या पता कि भाई जिसके साथ सेल्फी ले रहे हो वही तुम्हारा फ़ोन लेके भाग जाएगा। 1498 की ये बात है। 1498 में कैलिकट, जिसको कोझिकोड के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ के राजा जेमोरिन इनको बुलाते हैं, कहते हैं कि भाई बहुत अच्छा, हम आपका स्वागत करते हैं, आपने नया रास्ता ढूंढा है और अब ये पहली बार हुआ है कि जब आप इंडिया में मतलब यूरोप से पहली बार कोई नया रास्ता ढूंढ करके आया है। तो कैलिकट ना एक पोर्ट सिटी थी, यहाँ पर ना मतलब बहुत सारा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता रहता था। तो यहाँ पे जेमोरिन का रूल था, ठीक है, और इसके अलावा मन्ना विक्रम थे जो कि यहाँ पर चीज़ों को संभाल रहे थे। तो इन लोगों ने welcome किया कैलिकट में कि आइए और चलिए व्यापार हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या कर सकते हैं। तो वास्को डिगामा को लगा यार यहाँ से मैं जो है सारा सामान लेके जाऊंगा, यूरोप जा कर के बेचूंगा। अब वास्को डिगामा जब यूरोप गया है, बेच रहा है, सब कुछ हो गया है, तो उसको बहुत प्रॉफिट हुआ। इसी बीच में एक और जो है यहाँ पर कोशिश हुई, एक और जो है यात्री आए और उन्होंने यहाँ पे फैक्ट्री लगाई। इनका नाम था पेड्रो एल्वरेस कैब्रल। कैब्रल ने काफ़ी अच्छी कोशिश की, पर इनकी लड़ाई यहाँ लोकल से हो गई, ठीक है, और बहुत ज़्यादा इन्होंने कैलिकट में मतलब बॉम्बार्डमेंट किया, लड़ाई झगड़ा, खूब मारकाट हुई। तो ये जो है ये कर क्या रहे थे बेसिकली, जब वास्को डिगामा आए थे तो इन्होंने ना अपने दो ग्रुप्स बना दिए थे कि तुम लोग भी कोशिश करना आगे और व्यापार फैलाने की। तो इन्हीं का एक सेकेंड एरमेड थे, तो सेकेंड एरमेडा पोर्तुगीज मिशन है, एक मिशन है, दो प्रकार के मिशन थे इनके, उसी मिशन का पार्ट था ये जब पेड्रो एल्वरेस कैब्रल आए और इनका ऑब्जेक्टिव था कि जेमोरिन को हटाना, जेमोरिन को थोड़ा सा you know ख़त्म करना और कैलिकट को जीत लेना। इन्होंने पहली फैक्ट्री अपनी खोली थी कैलिकट में और उसके बाद फिर यहाँ पर इनकी लड़ाई हो गई। लड़ाई होने के बाद इनको कॉन्फ्लिक्ट की वजह से भागना पड़ा और सब कुछ खत्म हो गया। और अगले ही साल 1501 में वापस से फिर से दोबारा से जो है वास्को डिगामा लौट आए और इस बार लौटे तो ऐसा लौटे कि इस बार सीधा ठान लिया कि अब फैक्ट्री खोलेंगे, फोर्टिफिकेशन करेंगे और यहाँ पे लड़ना पड़ेगा तो युद्ध भी लड़ेंगे। तो अब यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है अरब मर्चेंट्स के साथ। किसका कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, किसका कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, कैब्रल का, ठीक है। तो कैब्रल जो है इनका कॉन्फ्लिक्ट हो गया, कॉन्फ्लिक्ट की वजह से इनका जो है मिशन इनकम्प्लीट रह गया। इंडियंस के साथ, अरब मर्चेंट्स के साथ लड़ाई की वजह से ये वापस लौट गए और फिर अगले ही साल वास्को डिगामा दोबारा लौटे। इन्होंने बोला कि अब मैं दोबारा यहाँ कोशिश करूंगा फैक्ट्री खोलने की। 1502 में वास्को डिगामा ने दोबारा से अपने आप को स्टैब्लिश करने की कोशिश की और फैक्ट्रीज के लिए काम करना शुरू किया। 1503 में इन्होंने अपनी फैक्ट्री कोचीन में खोली, उसके बाद कन्नानोर में खोली, कन्नानोर में 1505 में खोली और कैलिकट में तो पहले से ही इनकी फैक्ट्री आ ही जाती है और ये दोबारा सेंटर्स डेवलप करते हैं। तो कैलिकट, कोचीन, कन्नानोर और किलोन, इन सभी जगहों पर इन्होंने फैक्ट्री खोल ली है, ट्रेडिंग सेंटर बना लिया है और फीटरीज का जो है डेवलपमेंट हो रहा है। तो फीटरियस क्या है, ये एक पोर्तुगीज ट्रेडिंग पॉइंट होता था जहाँ पर फैक्ट्री होती थी और ये लैंड जो है इसी लैंड को ये लोग फीटरियाज कहते थे। यहाँ पर ये लोग जो है अपनी फैक्ट्री लगा करके पूरा विकास करते थे और अपने अनुसार उस फैक्ट्री को चलाते थे। ये जो इलाके थे ये अनफोर्टिफाइड थे, मतलब कि इस जगह पर किलाबंदी नहीं हुई थी। पर बाद में जब इन्होंने किलाबंदी करना शुरू किया तो इनकी लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी इंडियन रूलर्स के साथ। सबसे पहले ज़ेमोरिन के साथ इनकी लड़ाई होगी। अर्ली जो स्पाइस ट्रेड था वो पेपर और सिनेमन के लिए था। जो ब्लैक पेपर है ये इसको ब्लैक गोल्ड भी कहते थे, ब्लैक गोल्ड, काली मिर्च को सोना समझते थे ये लोग। तो अब जो है अगर हम समझें तो सबसे पहले फ्रांसिस्को डी अल्मीडा आए, पहले पोर्तुगीज गवर्नर। इन्होंने ब्लू वाटर पॉलिसी को अडॉप्ट किया। कैसे? देखो सबसे पहले ना इन्होंने कोशिश की कि जो भी पोर्तुगीज की सुप्रीमेसी है वो आ जाए, यहाँ पे सारे अरब रूलर्स को हराना है। और इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट फोर्ट एंजेडिवा का फोर्ट जो है वो भी कंस्ट्रक्ट किया था और किलाबंदी करके अपने आप को स्ट्रेंथन किया। तो फोर्ट सेंट एंजिलो जो कन्नौर में है केरला में, वो इनके द्वारा 1505 में बनाया गया था। और एक बैटल हुई थी, बैटल ऑफ दीव 1508 में। पूरे इंडिया में किसी भी रूलर को अगर आप देखें तो गुजरात के अलावा पूरे नॉर्थ इंडिया में कहीं पे भी कोई प्रॉपर पॉलिटिकल स्टैब्लिशमेंट नहीं था। इस समय में पूरा इंडिया डिवाइडेड था। तो ऐसे में पोर्तुगीज जो हैं ये लड़ाई लड़ते हैं किससे? गुजराती सुल्तान के साथ। गुजराती सुल्तान जो हैं इनकी हेल्प कौन कर रहे हैं? इजिप्ट के सुल्तान। तो इजिप्ट के जो सुल्तान थे ममलूक इजिप्शियन फ्लीट, वो इनकी मदद करते हैं। और ये दोनों सुल्तान क्योंकि इस्लाम फॉलो कर रहे हैं, इस्लामिक हैं, तो ये पोर्तुगीज को हराने के लिए साथ में आते हैं। इसमें लड़ाई होती है, लड़ाई जो होती है वो होती है चौल और दाबुल में। काफ़ी लंबी लड़ाई हुई और इस बैटल में जो नेवल फोर्सेस हैं वो कंबाइन होती हैं। गुजराती नेवी कंबाइंड है, इजिप्शियन नेवी कंबाइंड है। गुजराती और इजिप्शियन नेवी की कंबाइंड फोर्सेस को अकेले अल्मीडा ने हरा दिया और हरा करके कहा कि भैया देखो अब तो तुम हार गए हो ये बैटल ऑफ दीव में, तो अब जो है हम अपने आप को नेवल सुप्रीमेसी डिक्लेयर कर रहे हैं और इंडियन ओशन पर अब हमारा कब्जा है, एडन, हॉर्मुज और मलक्का को हम अपने हिसाब से चलाएंगे। इस तरीके से इन्होंने बहुत बढ़िया तरीके से ये पूरा कोस्ट, जो कोस्ट का एरिया है इंडिया का, वो अपने अंदर कैप्चर कर लिया। ब्लू वाटर पॉलिसी को और आगे बढ़ाया परमिट सिस्टम के द्वारा। परमिट सिस्टम अल्बुकर्क के द्वारा शुरू किया गया था। तो अल्फोंसो डी अल्बुकर्क ये अगले गवर्नर थे जो 1509 से 15 तक के बीच में इंडिया में रूल करते हैं। तो 1515 तक इनका रूल रहा। 1515 के बाद से जब अल्बुकर्क की मृत्यु हुई उसके बाद से आप ये मान के चलो कि पोर्तुगीज पावर इंडिया में डिक्लाइन होने लगेगी। तो ये जो है इन्होंने क्या किया, ये पोर्तुगीज एम्पायर के रियल फाउंडर हैं। इन्होंने हेडक्वार्टर कोचिन में खोला था। 1509 में दीव को कनकर कर लिया, गोवा को एनेक्स किया, बीजापुर के सुल्तान को हरा दिया और अपना जो डोमिनेशन है वो पूरे इंडियन कोस्ट पर, जो आपको अभी मैंने इलाके दिखाए थे, हॉर्मुज, मलक्का, सबको जो है पर्शियन गल्फ में इन्होंने जो है अपना कब्जा कर लिया है और इंडोनेशिया के स्पाइस आइलैंड को भी कब्जा कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हॉर्मुज, इसको ऑर्मुज भी बोलते हैं, एडन और ये है मलक्का। यहाँ पे इन्होंने बोल दिया कि इस जगह से किसी को भी अगर पास होना है तो यहाँ से पहले हमें टैक्स दो। परमिट सिस्टम है, हम टोल टैक्स कलेक्ट करेंगे, तुमको टोल देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा, तभी तुम आगे जाओगे, अदरवाइज हम तुमको आगे नहीं जाने देंगे। इस प्रकार से पहली बार एक पूरी मोनोपोली इन्होंने स्थापित कर ली थी और स्पाइस आइलैंड इंडोनेशिया को भी जीत लिया था, यहाँ पर भी इनका कब्जा हो चुका था। इन्होंने पॉलिसी ऑफ वॉर को अपनाया कि लड़ाई करो, डाका डालो, चोरी करो, जो भी है मारो काटो, कुछ भी करो, पर पोर्तुगीज पावर इंडियन ओशन पे रहनी चाहिए। परमानेंट पोर्तुगीज सेटलमेंट इन्होंने बना दिए। अपने लोगों को कहा कि तुम इंडियन महिलाओं से शादी करो, यहीं पे घर बसाओ, और क्रिश्चियनिटी को भी प्रोपोगेट किया, सती प्रथा को खत्म किया। तो पहली बार भारत में सती प्रथा अल्बुकर्क के द्वारा ही अपने इलाके में इन्होंने खत्म की थी। इसके बाद नीनो दी कुन्हा आए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इन्होंने बस इतना ही किया था कि कोचीन से गोवा में हेड जो है ऑफिस अपना ट्रांसफ़र कर लिया और गोवा को हेड ऑफिस बना लिया। इसके बाद हम देखते हैं पोर्तुगीज बड़े इंटॉलरेंट हैं, इनकी मुगलों से भी लड़ाई होने लगी। शाहजहां की जो वाइफ थी मुमताज़, उनकी दासियों को उठा ले गए थे ये लोग। इसके अलावा और भी दास दासियों को ये लोग कैप्चर कर लेते थे, मुस्लिम बच्चों को कैप्चर कर लेते थे और कैप्चर करके उनको क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर रहे थे। ये बात जब मुमताज़ महल को पता चली तो उन्होंने शाहजहां को कंप्लेन की कि आप ऐसा देखें कि क्या कर रहे हैं ये, किस तरीके से ये पोर्तुगीज डोमिनेंस जो है अपना फैला रहे हैं। और फिर शाहजहां ने कहा कि बस ठीक है, अब इस चीज़ को जो है ख़त्म करना पड़ेगा। और फिर उन्होंने कहा कि जो भक्त खान थे, जो कि बंगाल के इलाके में इनके साथ जो है काम कर रहे थे, उनको कहा कि भाई तुम जो है जाओ और पोर्तुगीज़ को ख़त्म करो और यहाँ से इनको निकालो। तो पोर्तुगीज़ को आगे ख़त्म किया जाएगा इनके गवर्नर जो है बंगाल में कासिम, उनके द्वारा। We will understand about Qasim और इन बंगाल। तो बंगाल का जो कॉन्फ्लिक्ट है उससे पहले ये समझते हैं कि इनकी सारी अपनी प्रॉब्लम क्या थी। पहला तो ये था कि ये भारत में सोचते थे कि भाई पूरा जो है क्रिश्चियनिटी फैला देंगे, तो बड़े इंटॉलरेंट थे। ऊपर से बाद में इन्होंने पायरेसी शुरू कर दी थी। और हाँ, कार्टेज सिस्टम में ये लोग कहते थे कि हमारा सिस्टम होगा, हमारे ही कार्टेज आएंगे और हम किसी और की, अगर मान लो कि you know कोई इलाके में किसी और को अपना सामान कहीं भेजना है तो पहले उसको टैक्स देना पड़ेगा। इंडियन को भी इससे प्रॉब्लम हो रही थी। पुर्तगाल और स्पेन बाद में मर्ज हो जाते हैं, तो इन दोनों ने जो ईस्ट और वेस्ट दुनिया को अलग किया था ना ट्रीटी ऑफ टॉर्डेसिलास के द्वारा, तो वो भी चीज़ अब कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाती है क्योंकि अब उसका कोई मतलब नहीं बनता है। तो 1580 में अब पुर्तगाल और स्पेन एक हो गए हैं, तो अब इन्होंने मिल करके इंग्लैंड से लड़ाई करना शुरू कर दिया। इसकी वजह से इंग्लैंड ने इंडिया में भी पोर्तुगीज़ को हराने की कोशिश की और फिर बाद में पोर्तुगीज़ को ब्राज़ील मिल गया था, तो ये लोग फिर ब्राज़ील चले गए और ब्राज़ील में ये फिर अपना जो व्यापार है वो करने लग जाते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो पोर्तुगीज़ पावर अपने खुद के यूरोपियन पावर्स के साथ कंपटीशन की वजह से ख़त्म हुई। डच, इंग्लिश, फ्रेंच सभी ने इनको हरा दिया था। By the mid of seventeen century ये लोग यहाँ से पूरी तरीके से चले जाते हैं। सक्सेसफुली इन्होंने फिर भी गोवा, दमन और दीव को कंट्रोल करके रखा 1961 तक, और फिर इंडिया की गवर्नमेंट ने आफ्टर इंडिपेंडेंस इनको यहाँ से निकलवाया। तो हम देखते हैं कि पोर्तुगीज़ जो हैं पहले थे जो इंडिया आए और लास्ट थे जो कि इंडिया से गए। अगर हम इनके इम्पैक्ट की बात करें तो इन्होंने क्रिश्चियनिटी को मलाबार और कोंकण कोस्ट में फैलाने के लिए आगे बहुत से काम किए। सेंट फ्रांसिस जेवियर थे जो फादर रुडोल्फ और फादर मॉन्स्ट्रेट थे, इन्होंने एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया। कई सारे मंदिरों को गोवा में डिस्ट्रॉय किया गया 1540 में, और कई सारे यहाँ पर इन्होंने चर्च बनाए थे, क्रिश्चियन मिशनरी एक्टिविटीज़ करवाई थी, कई सारे स्कूल्स खुलवाए और इन्होंने कॉलेजेस खुलवाए, और इन्होंने कोशिश की कि जो नेटिव हैं उनको उसी नेटिव लैंग्वेज में पढ़ाया जा सके। इन्होंने इंडियन हिस्ट्री को भी पढ़ने की कोशिश की, भारत के बारे में जानने की कोशिश की, भारत का इतिहास जानने की कोशिश की। फादर हेरस जो हैं उन्होंने इंडियन वैली सिविलाइजेशन की डीप स्टडी की, और ये पहले थे जो इंडिया में प्रिंटिंग प्रेस लेकर के आए थे। कई प्रकार के इन्होंने क्रॉप्स, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जैसे कि you know tobacco, cashew nut, ये सब यहाँ पे प्रोडक्शन करवाना शुरू किया था। इसके अलावा ये लोग potato, sweet potato, black pepper, groundnut, काजू, तंबाकू, इन सब चीज़ों की खेती को, प्लांटेशन को बहुत इनकरेज कर रहे थे इंडिया में। इन्होंने जो है नेवी इन सी रेड, इसका सिग्निफिकेंस जो है कहीं ना कहीं आगे बढ़ाया। इस सिग्निफिकेंस को यही थे जो कि आगे ले जा रहे थे। अगर हम इनके एडमिनिस्ट्रेशन को देखें तो इनका एडमिनिस्ट्रेशन ऐसा था कि जो हेड होंगे एडमिनिस्ट्रेशन के वो वॉयसराय होंगे।
वॉइसरॉय तीन साल तक काम करेंगे। अब ये जो वॉइसरॉय होंगे, इनके जो होंगे एक सेक्रेटरी होंगे, और ये बाद में लेटर ईयर्स में इनका एक काउंसिल हुआ करता था जो इनको जो है हेड करता था और इनके साथ जो है काम करता था। तो वॉइसरॉय अपने सेक्रेटरी के साथ अपनी काउंसिल के द्वारा सारा एडमिनिस्ट्रेशन संभालते थे। अब रिलीजियस पॉलिसी बड़ी इंटॉलरेंट थी। यहाँ पर हम जानते हैं कि एक जो है इबादत खाना बनवाया था अकबर ने, और अकबर ने बोला भी था कि जो है मैं चाहता हूँ कि मैं जो है क्रिश्चियनिटी के बारे में थोड़ा जानूं। बेसिकली वो हर धर्म के रिलीजियस लीडर्स को इबादत खाना में बुलाया करते थे। तो यहाँ पर जेसुइट फादर्स थे Rudolf Acquaviva and Antonio Monserrate. इन दोनों को सिलेक्ट किया गया कि हाँ आप अकबर के कोर्ट में जाओ, पर इन्होंने सोचा कि हम अकबर को क्रिश्चियन बना देंगे। तो इन्होंने खूब जो है ऑनर के साथ इनको रिसीव किया गया। ये लोग बड़े खुश थे, इनको लगा अकबर एक बार क्रिश्चियन बन जाए तो अकबर के बाद तो हम सारे इंडिया में क्रिश्चियनिटी फैला देंगे। इसमें ये लोग बहुत कोशिशें कर रहे थे। Jerome Xavier and Emmanuel Pinheiro, ये जो फादर्स हैं ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट थे जो इस मिशन को लीड कर रहे हैं। खूब लेटर लिखते थे, खूब जो है आगरा इनके लेटर मिले हैं अकबर के रीन में, जो कि आज हमें उसके you know उस समय में जो भी उस समय में you know चीज़ें थी, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस थी, उसका सब कुछ पता देते हैं कि कैसे अकबर के काल में सब कुछ हुआ करता था। तो बेसिकली इससे हमें कुछ पता चलता है उनके लेटर्स को पढ़ के, तो समझ में आता है कि हाँ शायद इन लोगों का इन्फ्लुएंस बहुत बड़ा था। लेकिन हुगली का कैप्चर होना कहीं ना कहीं पोर्तुगीज के डिक्लाइन की शुरुआत है। तो कैप्चर ऑफ हुगली बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्हें एक इंपीरियल फरमान मिला था कि देखो तुम लोग शांत हो जाओ और एक जगह पर सेटल डाउन हो जाओ। तो 1579 की ये बात है जब पोर्तुगीज जो हैं ये क्या करते हैं, ये सेटल डाउन होते हैं ऑन अ रिवर बैंक, ठीक है। ये शॉर्ट डिस्टेंस था इसका फ्रॉम सतगांव इन बंगाल, और ये कैरी कर रहे थे ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ को। तो सतगांव से थोड़ा आगे ही ये लोग ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ कर रहे थे। बाद में अपना इन्होंने जो है बिल्डिंग बना लिया, फैक्ट्री बना लिया, शहर बना लिया और खूब जो है माइग्रेशन ट्रेड का हो गया। कहाँ? सतगांव से हुगली की तरफ। अब सतगांव से ये लोग हुगली आ गए और हुगली पे ये जो नया पोर्ट है यहाँ पर ये खूब व्यापार करने लगे। इन्होंने सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग को मोनोपोलाइज कर लिया कि भाई यहाँ पे हम ही सॉल्ट जो है बनाएंगे और हम लोग इस पे टैक्स लगाएंगे। टोबैको पे भी ये लोग टैक्स लगाते थे, टोबैको पे भी इन लोगों की हैवी ड्यूटी लगती थी। तो तंबाकू उस समय में सेवनटीन सेंचुरी में एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल बन चुका था। हर कोई जो है इसका कंजम्पशन जो है कर रहा था। कहीं ना कहीं जो यूरोपियंस थे वही भारत में टोबैको लेकर के आए, टी लेकर के आए, चाय, अफीम, तंबाकू, इन सब चीज़ों के बारे में भारत के लोगों को इतना ज्ञान नहीं था। यूरोपियंस ने इन चीज़ों को इंट्रोड्यूस किया। <clears throat> इसके बाद ये लोग काफ़ी कंजम्पशन टोबैको का करते थे। इस समय तक इंडिया में भी इसका कंजम्पशन बढ़ चुका था, तो इसके ऊपर टैक्स लगाने लगे थे ये लोग और इससे कई सारे इंडिया के रूलर्स परेशान थे। पोर्तुगीज जो है इन्होंने खूब पैसा बनाया, मतलब ट्रेडर्स के रूप में तो इन्होंने बनाया ही, बाद में ये लोग क्रूअल स्लेव ट्रेड करने लगे। क्रूअल स्लेव ट्रेड में ये लोग भारत के लोगों को पकड़ते थे, स्लेव्स को पकड़ते थे, हिंदुओं को और मुस्लिमों को क्रिश्चियन जो है उनको बनाते थे और कोशिश करते थे उन्हें बेचने की। इस चीज़ में इसी टाइम में इन्होंने क्या किया था, दो स्लेव गर्ल्स थी मुमताज़ महल की। <clears throat> तो मुमताज़ जो हैं शाहजहाँ की वाइफ मुमताज़, जिनके लिए ताजमहल बनाया गया है, तो इन्हीं की जो है समय में क्या होता है कि जो मुमताज़ महल है इनकी दो दासियों को कैप्चर कर लिया गया था। तो इन्होंने कंप्लेन की शाहजहाँ को कि भाई ये सब क्या हो रहा है। तो इसीलिए 24 जून 1632 को मुगल्स ने हुगली को सीज कर लिया और कहा कि बस अब बहुत हो गया। तीन महीनों में इन्होंने पूरा कैप्चर कर लिया। शाहजहाँ ने कासिम खान को भेजा कि तुम जाओ और ज़रा देखो यहाँ पर क्या चल रहा है। कासिम खान ने जो है इस चीज़ को समझा कि हाँ कहीं ना कहीं ये लोग बहुत ज़्यादा फैल रहे हैं, तो पोर्तुगीज़ को जो है ख़त्म किया, हुगली को सीज़ किया और फाइनली इससे जो है पोर्तुगीज़ की पावर ख़त्म हुई, पोर्तुगीज़ इंडिया से ख़त्म हुए और पोर्तुगीज़ जो है डिक्लाइन हो गए। उसके बाद इन्होंने थोड़ी बहुत ये सब पायरेसी वगैरह के काम शुरू कर दिए। हालांकि इन्होंने कुछ नई चीज़ें शुरू की थी, जैसे जो फॉलियाज का सिस्टम है, metal art, metal working, metal crafting, इसके अलावा जो चर्च बिल्डिंग का काम है वो सब इन्होंने शुरू किया था। काफ़ी सारी मिशनरी एक्टिविटीज़ इन्होंने भारत में की थी। इसके अलावा ये लोग जो है काफ़ी बढ़िया तरीके से विलेज एडमिनिस्ट्रेशन को मेंटेन भी कर रहे थे, इरिगेशन के नए नए तरीके शुरू कर रहे थे, रोड्स भी ये लोग बना रहे थे। एक और जो काम होता है क्वाई रिगिंग का, क्वाई रिगिंग में क्या होता है कि कॉटन जो कोकोनट जो होता है, कोकोनट के छिलके जो होते हैं, रेशे जो होते हैं, उस नारियल के रेशे से ये लोग चटाई, टोकरी और हैंडीक्राफ्ट के जो प्रोडक्ट्स हैं वो बनाया करते थे। तो ये सब छोटी-छोटी चीज़ें थी जो इन्होंने इंट्रोड्यूस की थी और काफ़ी हद तक इन सब चीज़ों को भारत में इन्होंने अलग तरीके से आगे बढ़ाया। तो आज जो भी हमने पढ़ा है उसकी पूरी टाइमलाइन आपके लिए यहाँ पर दे दी गई है। ये सभी स्लाइड्स आपको टेलीग्राम पे मिलेंगी, तो आप ये सारा जो है एक बार रिवीजन के लिए रीड कर सकते हो। You can take the screenshot as well, ठीक है। ये सारा जो आपको एक्सप्लेन किया गया है वो सारा एक साथ you know पूरा एक you know slide में कोशिश की है कि एक टेबल के फॉर्म में आपको दे दिया जाए, so that you can read and revise it whenever you want. Okay, इसके अलावा एक और चीज़ देखिए, यूरोपियन सेटलमेंट जो कि इंडिया में है, यहाँ पर आप देख सकते हैं <clears throat> कि ये जो पॉइंटर्स हैं, ठीक है, ये यूरोपियन सेटलमेंट्स हैं और इनकी डेट की स्टैब्लिशमेंट है जो बता रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पुलिकत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो डच सेटलमेंट्स थी पुलिकट की। अभी हम लोगों को French settlement, Dutch settlement, British settlement, इन सबका पढ़ना है, डेनिश सेटलमेंट्स पढ़ने हैं। तो ये सारी ना अलग अलग सेटलमेंट्स हैं। अब अगली क्लास में हम यही मैप डिस्कस करेंगे, जानेंगे कि और कौन-कौन सी यूरोपियन पावर्स थी और कैसे भारत में उन्होंने अपने सेटलमेंट्स बनाए, किस तरीके से वो पूरे इंडिया में फैले और किस किस ने कौन से इलाके को कैप्चर किया, आपस में इनकी जो क्लैश की कहानी है वो हम जानेंगे अपने अगले वीडियो में। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास अब हमारी जो है मंडे को होगी। ओके, सो यहाँ तक किसी के कोई doubts, anything if you want to ask please let me know. और एक और चीज़ है गाइज, आप सभी को बता दूं कि आप में से जो लोग हमारे साथ Unacademy Plus पर नहीं जुड़े हैं वो आ जाइए। हमारे सब्सक्रिप्शन के लिए आपको यूज़ करना है TOP10। अभी 20% डिस्काउंट है, flat 20% off. By using the TOP10 you can join. And Monday से हमारा नया NCERT बैच भी लॉन्च हो रहा है, रीलॉन्च कर रहे हैं अगेन बिकॉज कई लोग पिछली बार ज्वाइन नहीं कर पाए थे। ज्योग्राफी की NCERT से शुरू कर रहे हैं और इसके बाद फिर हम लोग बाकी सभी जो सब्जेक्ट्स हैं वो भी कवर करेंगे। सो मंडे से नया NCERT बैच स्टार्ट हो रहा है, please join it because इस बैच में 2 महीने में 90% GS आपका कवर हो जाएगा with NCERTs, MCQs, previous year questions and mains answer writing practice, सब कुछ इंक्लूडेड है, ठीक है, एक ही कोर्स में। Thank you so much guys. और यहाँ पर मैं देख सकती हूँ कि MCQ के लिए जो आपका सजेशन है वो मैं समझ चुकी हूँ। MCQ पे we will work. Thank you so much guys, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। See you then, take care, bye bye.